आप देख रहे हैं दर्बन भारा चैनल आने वाली परियटक अपने शेहर की भागदोर से तूँ शान्ती और प्रक्ती की गोद में सुकून के पल बिताने आते हैं डांका हिल स्टेशन साप उतारा परिटकों के बीच सबसे ज्यादा लोग प्रिये है यहां का संसेट पोइंट और शांत जील लोगों को सुकून और रोमांच का शांदार अनफ़फ देते हैं यहां परियटक, वोटिंग, ट्रैकिंग और कैंपिंग जैसी कई आउट्डोर अक्टिविटीज का मजा ले सकते हैं डांग का वागाई बुटानिकल गाडन भी आकर्शन का केंद्र है जहां अलग-अलग तरह के पेड़ और पौधों की विविददा देखने को मिलती है लोग यहां सेर करते हुए ताजी हवा और प्रक्ति की सुन्दर्ता का आनंद लेते हैं डांग की खूपसूरती सिफ प्रक्ति तक सीमित नहीं है यहां के आदिवासी समुदायों की सम्रिद सांस्कृतिक धरोहर भी इस जगा को खास बनाती है यहां परिटकों को अनोखी परंपराओं और रीती रिवाजों से जुड़ने का मौका मिलता है यहां के गिराधोद जरने का आनंद लेने पहुँचे परिटकों ने इसकी खूपसूरती और गरजन करती पानी की धार को देखकर अपनी खुशी जाहिर की आप मेरे और मेरे परिवार के चेहरे से पता सकते हैं कि कैसा लग रहा है फिर भी मैं बताना चाहूंगा कि ज्यादा नहीं तो सिर्फ एक बार तो यहां पर आना ही चाहिए और अगर आपके पास टाइम है तो दो बार यह तीन बार यह जब भी आपका मन करें अगर आपको फ्रकूरती के साथ थोड़ा समय बिताना है तो जरूर आइए हम सब नेचर लवर से हमको सब को नेचर प्लेस में जाने का बहुत बढ़िया सोख रहता है वैसे सासंगिर भी पुरा नेचरल ही है लेकिन यहां की ब्यूटी उससे कहीं ज्यादा है क्योंकि यह हिल सेशन है और सेकंड रिजन यहां पर है यहां की जो हाइट की वज़े से जो इसको एलिविशन मिलता है इसके जो ठंडी हवाय का जो फेल होता है एक्स्परेंस होता है एकदम बढ़िया रहता है यहां साब के तरा आखे रिफ्रेस्टमेंट ज़्यादा मिलता है इसक शेत्र की सम्रुद सांस्कृतिक धरोहर का प्रमाण है यहां की आदिवासी जनजातियां मुख्य रूप से बास के उतपाद बना कर और जैविक खेती से अपनी आजविका चलाती है साथ ही परजन से इन्हें एक अच्छा रोजकार भी मिल जाता है अच्छा में। मौन्सून में डांग की प्राकर्तिक सुन्दर्ता, सांश्कृतिक धरोहर और एको टूरिजम का एक अनोखा संगम देखने को मिलता है प्रशासन द्वारा यहां के एको टूरिजम को बढ़ावा दिये जाने से ना सिर्फ इसक्षेत्र का विकास होता है बलकि यहां के प्राकर्तिक सन्रक्षन को भी बढ़ावा मिलता है लाइक करें शेयर करें और लोगों तक पहुंचाएं धन्रवाद